आज के वीडियो में वर्गीकरण अथवा क्लासिफिकेशन पर आधारित सभी संघों से MCQ लेकर के आए हैं, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, वीनस फूलों की टोकरी किसका साधारण नाम है? आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपको बताना है कि वीनस फूलों की टोकरी किसका साधारण नाम है। आंसर इसमें सही होगा बी, यूप्लेक्टेला का साधारण नाम है वीनस फूलों की टोकरी यानी वीनस फ्लावर बास्केट। और जापानी लोग शादी के समय इसे उपहार में देते हैं। मैंने पोरीफेरा के लेक्चर में इसको अच्छे से समझाया था। फिर दूसरा क्वेश्चन है, स्पंजों का लक्षण है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, स्पंजों का लक्षण कौन सा है बताइए। तो इसमें आंसर सही होगा सी, छिद्र युक्त शरीर। देखिए जो स्पंज हैं ये phylum porifera के अंतर्गत आते हैं, यानी पोरीफेरा को ही स्पंज कहा जाता है। और पोरीफेरा में पोरस का मतलब होता है पोर यानी छिद्र, और फेरी यानी टू बियर या धारण करने वाले, इसीलिए पोरीफेरा का अर्थ हुआ छिद्रधारी, इसलिए इसमें आंसर सही होगा छिद्रयुक्त शरीर। फिर अगला क्वेश्चन है, कॉलर कोशिकाएं पाई जाती हैं। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा सोचिए और बताइए। तो कॉलर कोशिकाएं स्पंजों में पाई जाती हैं, स्पंजों में, यानी इसका ऑप्शन सही होगा पहला वाला। और आपको बता दें कि स्पंजों की बॉडी में कीप कोशिकाएं पाई जाती हैं और प्रत्येक कीप कोशिका एक में एक कॉलर होता है, हर एक कीप कोशिका में एक कॉलर होता है, इसीलिए इन्हें कॉलर कोशिकाएं कहा जाता है। और कीप कोशिका या कॉलर कोशिका या कॉलर सेल्स के बारे में और अधिक जानकारी के लिए मेरे चैनल से वीडियो देखिए, और कॉलर कोशिकाओं पर अलग से वीडियो भी अपलोडेड है। फिर अगला क्वेश्चन है, पोरीफेरा में कंकाल निर्माण करने वाली कोशिकाएं होती हैं। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, बताइए जल्दी से सोचिए कौन सा आंसर सही होगा। ऐसी कौन सी कोशिकाएं हैं जो पोरीफेरा में कंकाल का निर्माण करती हैं? आंसर सही होगा इसमें से सी, स्क्लेरोब्लास्ट कोशिकाएं कंकाल का निर्माण करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्पंजों के लिए कौन सा लक्षण सार्वभौमिक है? सार्वभौमिक यानी यूनिवर्सल लक्षण कौन सा है? तो आंसर इसमें सही होगा उच्च पुनरुद्भवन की क्षमता यानी हाई रीजनरेशन पावर स्पंजों का यूनिवर्सल लक्षण होता है, करेक्टर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दंश कोशिका है एक।
देखिए, जो दंश कोशिकाएं होती हैं ये भोजन को पकड़ने, आधार से चिपकने व आत्मरक्षा के लिए होती हैं। भोजन को पकड़ने, आधार से चिपकने व आत्मरक्षा के लिए। अगर आप लोग लेक्चर नहीं देखे हैं दंश कोशिका का तो जाकर के मेरे चैनल से देखिए, अच्छे से समझ में आपको आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में दीजिए आप सभी लोग। फिर अगला क्वेश्चन है, हाइड्रा में जनन किसके द्वारा होता है? हाइड्रा में जनन किसके द्वारा होता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, सोचिए और बताइए। यदि आप लोग हाइड्रा का लेक्चर मेरे चैनल से नहीं देखे हैं तो आप देख लीजिए, अच्छे से मैंने उसमें बताया हुआ है कि हाइड्रा में जनन लैंगिक और अलैंगिक दोनों प्रकार से होता है, यानी सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों प्रकार से किया जाता है या होता है। फिर अगला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने प्रोटोजोआ का अध्ययन किया? तो इसमें आंसर सही होगा पहला, ल्यूवेनहॉक ने प्रोटोजोआ का अध्ययन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलेरिया रोग किस प्रोटोजोआ के कारण होता है? ट्रिपैनोसोमा, प्लाज्मोडियम, एंटामीबा, इनमें से कोई नहीं। मलेरिया रोग किस प्रोटोजोआ से होता है? तो सभी लोग जानते हैं प्लाज्मोडियम के द्वारा होता है। प्लाज्मोडियम जंतु जो है ये संघ प्रोटोजोआ का है और इसी के द्वारा मलेरिया रोग हो जाता है। और फैलाता कौन है? तो मादा एनाफिलीज मच्छर इसे फैलाता है। अगर प्लाज्मोडियम पर पूरा वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, पूरी लाइफ साइकिल अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरामीशियम में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है? चार ऑप्शन आपके सामने हैं, कौन सा ऑप्शन सही होगा? पैरामीशियम में लैंगिक जनन संयुग्मन के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रोटोजोआ नहीं है। इनमें से कौन सा ऐसा जंतु है जो प्रोटोजोआ नहीं है? तो अमीबा, यूग्लिना, पैरामीशियम ये सभी प्रोटोजोआ हैं, लेकिन ल्यूकोसोलेनिया प्रोटोजोआ नहीं है, ये संघ पोरीफेरा का जंतु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेली मछली किस वर्ग से संबंधित है? तीन वर्ग दिए गए हैं, स्काइफोजोआ, हाइड्रोजोआ, एंथोजोआ। इसमें से जेली मछली किस वर्ग से संबंधित है? तो आंसर सही होगा पहला, स्काइफोजोआ या साइफोजोआ से संबंधित है। और जो हाइड्रा है वो हाइड्रोजोआ के अंतर्गत आता है। एंथोजोआ में मैट्रीडियम वगैरह आता है। अगर आप लोग इन तीनों के बारे में या पूरे संघ के बारे में जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में जाकर के वीडियो देखिए लेक्चर वाला, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक सीलेंट्रेट है? कौन सा एक ऐसा जंतु है जो सीलेंट्रेटा संघ के अंतर्गत आता है?
तो आंसर सही होगा इसमें से पहला समुद्री पेन सीलेंट्रेट जंतु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीता कृमि पोषक से अपना भोजन किसके द्वारा प्राप्त करते हैं? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। जो फीता कृमि है ये पोषक से अपना भोजन किसके द्वारा प्राप्त करता है और फीता कृमि को टीनिया सोलियम कहा जाता है। आंसर सही होगा इसमें से सी, अध्यावरण से अवशोषण के द्वारा, मतलब शरीर की सतह से या त्वचा के द्वारा अवशोषित करके पोषक पदार्थ प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत फ्लू का मध्य पोषक है। लीवर फ्लू का मध्य पोषक बताना है। इसमें आंसर कौन सा सही होगा? घोंघा यकृत फ्लू का मध्य पोषक होता है, घोंघा या पाइला। अगर आप लोग यकृत फ्लू के बारे में जानना चाहते हैं, फीता कृमि के बारे में जानना चाहते हैं, पूरा वीडियो फुल फुल अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। घोंघा पर भी अपलोडेड है, मच्छर पर भी अपलोडेड है, जाकर के चैनल से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती हैं, फ्लेम सेल्स किस में पाई जाती हैं? और ज्वाला कोशिकाएं क्यों कहा जाता है? जब तक आप लोग आंसर सोच रहे हैं बता दें कि ये दीपक की लौ की तरह हिलती रहती हैं, इसीलिए इन्हें ज्वाला कोशिकाएं कहा जाता है। तो आंसर इसमें सही होगा सी, संघ प्लेटी हेलमिन्थीस के अंतर्गत ज्वाला कोशिकाएं या फ्लेम सेल्स आती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीनिया सोलियम का मुख्य लक्षण है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें मुख्य लक्षण कौन सा है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, उपरोक्त सभी टीनिया सोलियम के मुख्य लक्षण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल कृमि चपटे कृमि से किसकी उपस्थिति के कारण भिन्न होते हैं? जब तक आप लोग आंसर सोचते हैं आपको बता दें कि जो गोल कृमि है ये निमेटोडा संघ के जंतुओं को कहा जाता है या एस्के हेलमिन्थीस संघ के जंतुओं को कहा जाता है, और जो चपटे कृमि हैं ये प्लेटी हेलमिन्थीस संघ के जंतुओं को कहा जाता है। तो इन दोनों कृमियों से किसकी उपस्थिति के कारण आपस में एक दूसरे से भिन्न होते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, स्यूडोसिलोम के कारण या कूट प्रगुहा के कारण भिन्न होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों में पाया जाने वाला सामान्य कृमि है। इनमें से ऐसा कौन सा सामान्य कृमि है जो बच्चों में पाया जाता है? तो आंसर इसमें सही होगा पहला, एंट्रोबियस वर्मिकुलेरिस, जिसे पिन कृमि भी कहा जाता है, पिन कृमि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केचुए के उत्सर्जी अंग हैं। सोचिए और बताइए, केचुए के उत्सर्जी अंग कौन से होंगे? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, नेफ्रीडिया केचुए के उत्सर्जी अंग होते हैं। और जो नेफ्रीडिया हैं यह देह खंडों में पाया जाता है, देह खंडों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेरिटिमा में रुधिर परिवहन तंत्र होता है।
तो जो फेरिटेमा है, फेरिटेमा पोस्थुमा केचुए को कहा जाता है। केचुए का वैज्ञानिक नाम होता है फेरिटेमा पोस्थुमा। और इसमें रुधिर परिवहन तंत्र यानी ब्लड सर्कुलेशन सिस्टम की बात की गई है तो बंद प्रकार का होता है, क्लोज टाइप ब्लड सर्कुलेशन पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रगुही द्रव्य या सिलोमिक फ्लूइड में गति किसके गमन में सहायक है? तारामीन, हाइड्रा, मेढक, केचुआ किसके गमन में सहायक है? तो आंसर सही होगा इसमें से केचुए के गमन में सहायता करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केचुए में अंडाशय किस खंड में पाए जाते हैं? अंडाशय तेरहवें खंड में उपस्थित होते हैं अंडाशय। और अगर क्लाइटेलम पूछा जाता तो चौदहवें, पंद्रहवें और सोलहवें खंड में क्लाइटेलम पाया जाता है, चौदहवें, पंद्रहवें और सोलहवें खंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केचुए में वृषण किन खंडों में उपस्थित होते हैं? वृषण यानी टेस्टिस, सोचिए और बताइए। केचुआ जो है उसमें वृषण किस खंड में पाया जाता है, टेस्टिस किन खंडों में पाई जाती है? तो आंसर सही होगा बी, दसवें तथा ग्यारहवें खंड में वृषण पाए जाते हैं। और आपको बता दें केचुए में लगभग में 100 से 120 तक खंड पाए जाते हैं पूरे शरीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके रुधिर प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन घुला रहता है? जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट है हीमोग्लोबिन, ये किसके रुधिर प्लाज्मा में घुला होता है? तो आंसर सही होगा डी, केचुए के रुधिर प्लाज्मा में घुला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केचुए का मुख्य नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ है। इसमें से मुख्य नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ यूरिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू मक्खी निम्न में से किस रोग के अतिरिक्त सभी रोगों का संचार करती है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जल्दी से सोचें और बताएं कौन सा ऑप्शन सही होगा। घरेलू मक्खी निम्न में से किस रोग के अतिरिक्त सभी रोगों का संचार करती है, सभी रोगों को फैलाती है? तो पेचिस को फैलाती है, टाइफाइड को फैलाती है, हैजा को फैलाती है, लेकिन पीत ज्वर को नहीं फैलाती है। इसे प्रश्न में कहा गया था घरेलू मक्खी निम्न में से किस रोग के अतिरिक्त, तो पीत ज्वर के अतिरिक्त सभी रोगों का संचार करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थ्रोपोड में किसकी कमी होती है? तो जो आर्थ्रोपोड हैं संधियुक्त उपांग इनमें पाए जाते हैं, खंड युक्त शरीर भी होता है, श्वसन अंग भी होते हैं, तो कमी किसकी है? पश्चमाभ की कमी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीटों का लक्षण है। तो कीटों में तीन जोड़ी पाद पाए जाते हैं, यही मुख्य लक्षण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू मक्खी का मैगॉट होता है। आपको बता दें कि अगर आप घरेलू मक्खी के बारे में अधिक जानकारी चाहते हैं, पूरा डिटेल चाहते हैं, तो मेरे चैनल में घरेलू मक्खी पर वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। इसका आंसर सही होगा बी, लार्वा। जो लार्वा होता है उसको मैगॉट कहा जाता है, ये मैंने लेक्चर में समझाया था अच्छे से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मच्छर द्वारा नहीं फैलता है।
इसमें से ऐसा कौन सा रोग है जो मच्छर के द्वारा नहीं फैलता है? तो आंसर सही होगा बी, हैजा रोग मच्छर के द्वारा नहीं फैलता है। जो मलेरिया है ये मादा एनाफ्लीज मच्छर के द्वारा फैलता है। जो डेंगू है ये मादा एडीज मच्छर के द्वारा फैलता है। जो फाइलेरिया है ये मादा क्यूलेक्स मच्छर के द्वारा फैलता है, लेकिन हैजा मच्छर के द्वारा नहीं फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मोलस्का से संबंधित है? इनमें से ऐसा कौन सा जंतु है जो मोलस्का का है? तो कटल मीन तथा पाइला ये मोलस्का से संबंधित हैं और सिल्वर मछली, तारा मीन ये सब एकाइनोडर्मेटा के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्टोपस, स्क्वाड तथा कटल मछली किससे संबंधित है? तो ये सभी सिफेलोपोडा से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाद नलिकाएं पाई जाती हैं। पाद नलिकाएं किसमें पाई जाती हैं? तो तारामीन में पाद नलिकाएं पाई जाती हैं। जो पांच भुजाएं होती हैं उसमें पांच नलिकाएं होती हैं जिन्हें पाद नलिकाएं कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरीय सममित पाई जाती है। तो एस्ट्रियास में अरीय सममित पाई जाती है। आपको बता दें अरीय सममित, द्विपार्श्व सममित, त्रिस्तरीय, इन सभी के बारे में डिटेल से समझने के लिए इनका अर्थ क्या होता है मैंने लेक्चर में समझाया, आप लोग लेक्चर जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारामीन किससे संबंधित है? तो एस्टेरियाइडिया से संबंधित, तारामीन एस्टेराइडिया से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन इकाइनोडर्मेटा का सदस्य नहीं है? जो एस्केरिस है ये इकाइनोडर्मेटा का सदस्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्डेटा का लक्षण है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, इसमें से कार्डेटा का लक्षण क्या होगा? आप लोग बताइए इसमें से कौन सा आंसर सही होगा। कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शीत रुधिर तापी जंतु है? शीत रुधिर तापी जंतु, कोल्ड ब्लडेड एनिमल। तो इसमें से आंसर सही होगा सी, शार्क शीत रुधिर तापी जंतु है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन जरायुजी है? तो शार्क जरायुजी होती है और जरायुजी का मतलब होता है वाइवापरस, यानी बच्चों को जो जन्म देते हैं उन्हें जरायुजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री घोड़ा किसका उदाहरण है? सरीसृप, स्तनधारी, पक्षी, मत्स्य वर्ग। तो मत्स्य वर्ग का उदाहरण समुद्री घोड़ा होता है क्योंकि एक तरीके की मछली होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इथियोफिस किससे संबंधित है?
चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए। इथियोफिस किसके अंतर्गत आता है? तो उभयचर या एम्फीबिया के अंतर्गत इथियोफिस आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उभयचर का हृदय होता है या एम्फीबिया का हृदय होता है? त्रिकोष्ठीय हृदय में तीन कोष्ठक होते हैं, तीन चैम्बर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक सत्य उभयचर नहीं है? ट्रू एम्फीबिया नहीं है, तो कछुआ एक सत्य उभयचर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक की त्वचा में उपस्थित ग्रंथियां होती हैं। जल्दी से सोचिए और बताइए, मेढक की जो स्किन होती है उसमें कौन सी ग्लैंड्स पाई जाती हैं? तो श्लेष्म तथा विष ग्रंथियां पाई जाती हैं, म्यूकस और पॉइजनस ग्लैंड्स पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक विषहीन सर्प है। इनमें से ऐसा सर्प जिसमें विष नहीं पाया जाता है बता रहा है, तो पाइथन में विष नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोबरा का विष किसे प्रभावित करता है? सोचिए और बताइए। लेक्चर में मैंने अच्छे से समझाया था कि कोबरा का विष किसको प्रभावित करता है, तो आंसर इसमें सही होगा पहला, तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। नेक्स्ट, सींग भेक है एक सरीसृप। नेक्स्ट, निम्न में कौन सर्प नहीं है? कौन सर्प नहीं है? रैटल सर्प, वाइपर सर्प, करेट सर्प, तो कांच गोधिका सर्प नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे तेज उड़ने वाला पक्षी है। ऐसा कौन सा पक्षी है जो सबसे तेज उड़ता है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, एल्बेट्रॉस जो होता है ये सबसे तेज उड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पक्षियों में सक्रिय अंडाशय तथा अंडवाहिनी है। ओवरी और ओविडक्ट तो बाईं ओर होती है। पक्षियों में सक्रिय जो एक्टिव ओवरी और ओविडक्ट होती है वो बाईं ओर स्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्कियोपेटेरिक्स है। आर्कियोपेटेरिक्स विलुप्त पक्षी है, विलुप्त। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी अस्थियों में अस्थिमज्जा अनुपस्थित होती है? इनमें से कौन से ऐसे वर्ग हैं जिनकी बोन्स में बोन मैरो नहीं पाई जाती है? तो पक्षियों की बोन में बोन मैरो नहीं पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पक्षी जो दांतों के लिए जाना जाता है, आर्कियोपेटेरिक्स दांतों के लिए जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़न क्षमता रहित पक्षी कौन सा है? ऐसा कौन सा पक्षी है जो उड़ नहीं सकता है, फ्लाइटलेस होता है?
आंसर सही होगा इसमें से बी, एमू पक्षी उड़न रहित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षी की उड्डयन पेशियाँ किससे जुड़ी होती हैं? लेक्चर में मैंने समझाया था, अगर आपने देखा तो बता लेंगे तुरंत। पक्षी की उड्डयन पेशियाँ किससे जुड़ी होती हैं? तो आंसर सही होगा स्टर्नम की कील से जुड़ी होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंगुइन में होते हैं। पेंगुइन में क्या होते हैं? तो आंसर इसमें सही होगा चप्पू के समान पंख होते हैं, चप्पू के समान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा स्तनधारी जो अंडे देता है। तो चींटीखोर या कांटेदार चींटीखोर जो होता है ये अंडे देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंगारू है। तो कंगारू बच्चों को जन्म देता है, इसलिए क्या होगा? जरायुजी होगा। अंडयुज किसे कहा जाता है? जो अंडों को जन्म देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मॉरीशस से विलुप्त हो चुका है? मॉरीशस से कौन विलुप्त हो चुका है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, डोडो पक्षी मॉरीशस से विलुप्त हो चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृंतकों में होते हैं। रोडेंट्स में क्या होते हैं? तो लंबे कृंतक होते हैं। नेक्स्ट, ऐसा स्तनधारी जिसमें दोनों दूध उत्पादन करते हैं, यानी नर और मादा दोनों दूध उत्पादन करते हैं। पाइथन, एकेडिना, माइक्रोपस और डायडेल्फिश। आंसर सही होगा इसमें से बी, एकेडिना नर और मादा दोनों दूध का उत्पादन करते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा कथन सत्य है, सत्य नहीं है? कौन सा कथन सत्य नहीं है? सोचिए और बताइए जल्दी से, इसमें से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो आंसर सही होगा पहला, संघ पोरीफेरा के जंतु जिन्हें स्पंज कहते हैं में जनन केवल अलैंगिक मुकुलन के द्वारा होता है, ये सत्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवधारियों के विकास में सही कालानुक्रम जिसमें चमगादड़, शुतुरमुर्ग, समुद्री घोड़ा तथा कछुआ प्रकट होते हैं। सही क्रम बताना है जीवधारियों के विकास का। ऑप्शन कौन सा सही होगा? तो ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, समुद्री घोड़ा, कछुआ, शुतुरमुर्ग और चमगादड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कथन सही है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, देखिए और बताइए इसमें से कौन सा कथन सही है।
तो आंसर इसमें सही होगा सी, सभी कशेरुकी कार्डेटा होते हैं, परंतु सभी कार्डेटा कशेरुकी नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टोड्स में अंडा पूर्ण देह खंडों का शरीर से अलग होना कहलाता है, यानी ग्रेविड खंड जो अलग हो जाते हैं उसे क्या कहा जाता है? मैंने लेक्चर में समझाया था जब फीता कृमि आपको समझा रहे थे। तो आंसर सही होगा इसका पहला, प्रमोचन कहलाता है, प्रमोचन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीनिया में उत्सर्जन के लिए कौन सी संरचनाएं होती हैं? तो इसका आंसर सही होगा पहला, सोलेनोसाइट्स कोशिकाएं होती हैं उत्सर्जन के लिए टीनिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीनोपोडियम के तेल का उपयोग किस रोग में करते हैं? चीनोपोडियम के तेल का उपयोग, तो आंसर सही होगा पहला, एस्केरिएसिस में करते हैं, एस्केरिएसिस में। नेक्स्ट, ल्यूकोसोलेनिया में थीकोसाइट्स का कार्य होता है, सोचिए और बताइए। आंसर सही होगा इसमें से सी, पोषक पदार्थ संग्रहण करना या उनको इकट्ठा करना। नेक्स्ट, मनुष्य में मलेरिया परजीवी की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे, कौन से वैज्ञानिक थे? रोनाल्ड रॉस या चार्ल्स रेवरान? मैंने लेक्चर में समझाया था, आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दें। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलेरिया परजीवी के जीवन चक्र में साइजॉन्ट कहाँ बनता है? देखिए इसमें आरबीसी और यकृत दोनों में बनेगा कि एक ही में? इसमें आंसर सही होगा सी, दोनों, ए और बी दोनों में बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाथ स्पंज होता है, बाथ स्पंज, तो यू स्पंज या बाथ स्पंज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाइड्रा में दंश कोशिकाओं की उत्पत्ति होती है, दंश कोशिकाएं कैसे उत्पन्न होती हैं? तो बाह्य चर्म से। नेक्स्ट, मोती उद्योग के लिए कौन सा स्पंज हानिकारक है? आंसर सही होगा इसमें से बी, क्लियोना स्पंज हानिकारक होता है। नेक्स्ट, जापान में कौन सा स्पंज भेंट में दिया जाता है? सोचिए और बताइए। तो यूप्लेक्टेला भेंट में दिया जाता है। नेक्स्ट, जातियों की संख्या के आधार पर सबसे बड़ा संघ है, जातियों की संख्या के आधार पर सबसे बड़ा संघ आर्थ्रोपोडा है। नेक्स्ट, प्रोटोजोआ का कौन सा वर्ग केवल परजीवियों का है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, स्पोरोजोआ केवल परजीवियों का, इसमें केवल परजीवी पाए जाते हैं। नेक्स्ट, टीनिया सोलियम का सिस्टी सर्कस लार्वा पाया जाता है।
चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। आंसर सही होगा सी, सुअर में। यदि आप लोग टीनिया सोलियम की लाइफ साइकिल इस पर पूरी जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट, निम्न में से कौन एस्केरिस का लार्वा है? यानी इनमें से एस्केरिस का लार्वा कौन सा है? अगर आप लोग एस्केरिस पर फुल वीडियो देखना चाहते हैं, पूरी लाइफ साइकिल देखना चाहते हैं, तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख लीजिए, अच्छे से समझाया गया है, उसमें सारी क्वेश्चन फंस जाएंगे। तो इसका आंसर सही होगा पहला, रेब्डिटिफॉर्म लार्वा। नेक्स्ट, कॉकरोच से आने वाली तीव्र दुर्गंध का कारण है। जो कॉकरोच होता है इसे तीव्र दुर्गंध आती है, तो उसका कारण क्या होता है? तो कारण होता है फोलिक ग्रंथि का स्रावण। पहला वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, जापान में किसे मोती उद्योग का जनक कहा जाता है? किसे मोती उद्योग का जनक कहते हैं? तो इसका आंसर सही होगा सी, कोकिचो मिकिमोटो, सी वाला। नेक्स्ट, केचुए में कौन से खंडों में हृदय होता है? सोचिए और बताइए, हार्ट किन खंडों में पाया जाता है? तो इसका आंसर सही होगा सी, सातवें, नवें, बारहवें और तेरहवें खंड में हार्ट पाया जाता है या हृदय पाया जाता है। फिर अगला है, केचुए में पोरफायरिन वर्णक का कार्य है। पोरफायरिन जो पिगमेंट पाया जाता है उसका कार्य क्या होता है? तो यकृत में कार्य है उसका। नेक्स्ट, केचुए की क्लोरोगोगन कोशिकाएं समरूप होती हैं। आंसर कौन सा सही होगा? जल्दी बताएं। केचुए की क्लोरोगोगन कोशिकाएं समरूप होती हैं, किसके समरूप होती हैं? तो शरीर की हानिकारक पराबैंगनी किरणों से रक्षा के लिए। नेक्स्ट, लारर की नलिका किस में पाई जाती है? ये मैंने लेक्चर में समझाया था जब फैसियोला आपको बताया था, इसलिए इसमें आंसर सही होगा फैसियोला में लारर कैनाल पाई जाती हैं। नेक्स्ट, टर्बिलेरियन होते हैं तो स्वतंत्र जीवी होते हैं। नेक्स्ट, फैसियोला हिपेटिका पाया जाता है, तो भेड़ के यकृत में फैसियोला हिपेटिका पाया जाता है। अगर इसकी लाइफ साइकिल देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, कॉकरोच का हृदय होता है। तो कॉकरोच का हृदय तेरह कक्षों वाला होता है, तेरह। और अगर आप लोग कॉकरोच का जनन चक्र, फिजियोलॉजी, एनाटॉमी, जितना कुछ भी इसका डिटेल है जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में फुल वीडियो अपलोड है, चित्र सही समझाया गया है अच्छे से, आप लोग जा करके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पक्षियों की विष बोन बनाती है या बनती है? अंश मेखला से विष बोन बनती है। एस्केरिस के लार्वा का प्रथम निर्मोचन होता है, तो एस्केरिस के लार्वा का प्रथम निर्मोचन कहाँ होगा? फर्स्ट मॉल्टिंग कहाँ होगी?
इंटेस्टाइन में, आंत में होती है। एमनियोटा समूह में कौन से जंतु आते हैं? एमनियोटा के अंतर्गत कौन से जंतु आते हैं? मैंने लेक्चर में समझाया था, एमनियोटा के अंतर्गत सरीसृप, पक्षी और स्तनधारी वर्ग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खरगोश में शुक्राणुओं का पोषण व संग्रहण होता है। कहाँ होता है? शुक्राणुओं का पोषण और संग्रहण हमेशा अधिवृषण में होता है। नेक्स्ट, पूर्णतया जरायुज है, पूर्ण रूप से बच्चों को जन्म देता है तो व्हेल। नेक्स्ट, नर खरगोश की ग्रंथियां हैं या ग्रंथि है। नर खरगोश की ग्रंथि प्रोस्टेट ग्रंथि है। फिर अगला, खरगोश में निषेचन के कितने समय बाद गर्भाशय में भ्रूण का आरोपण होता है, इम्प्लांटेशन, इम्प्लांटेशन होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, छः दिन। नेक्स्ट, खरगोश में अंडवाहिनी का अग्र फूला हुआ भाग कहलाता है, पश्चिमाभित कीप कहलाता है। नेक्स्ट, खरगोश के वीर्य में क्षारकता का कारण, क्षारकता का कारण क्या है? तो काउपर ग्रंथि है। नेक्स्ट, अंडजता पाई जाती है, पेंगुइन में अंडजता पाई जाती है। नेक्स्ट, मादा खरगोश का क्लिटोरिस है, सोचिए और बताइए। आंसर सही होगा इसमें से पहला, पेनिस का समजात अंग। तो 100 क्वेश्चन हो गए हैं और अगले 112 क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में लेकर के आएंगे। तो आज के अंक में इतना ही, और अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।